दिल्ली हाईकोर्ट में जहां एक और army exam, airforce enrolment, airforce result व agnipath scheme की याचिकाओं पर आगामी दिन सुनवाई होने वाली है, वहीं दूसरी ओर सरकार का जो airforce enrollment व आर्मी एग्जाम को लेकर जो जवाब आया है, ये वाकई में काफी अजीबोगरीब है। सरकार ने सीधे तौर पे स्पष्ट कर दिया है कि कोरोना ही वो वजह थी जिसके चलते ना ही हम आर्मी एग्जाम कंडक्ट करवा पाए और ना ही हम एयरफोर्स वाले कैंडिडेट्स को ज्वाइनिंग दे पाए। एयरफोर्स में जो भर्ती थी उस भर्ती प्रक्रिया को कोरोना की वजह बताया गया है कि कोरोना के चलते हम एयरफोर्स की भर्ती प्रक्रिया को पूरा नहीं करवा पाए और कोरोना ही वो वजह थी जिसके चलते प्रशासन ने अनुमतियां नहीं दी और इसी के चलते हम एग्जाम भी नहीं करवा पाए। और ये सीधे तौर पे स्पष्ट जवाब है वो सरकार की ओर से कोर्ट में रिप्रेजेंट किया गया है। वो बात अलग है कि देश के अंदर चुनावी रैलियों को कोरोना के बीच परमिशन मिल जाती थी प्रशासन की ओर से, लेकिन जो देश की सेवा करना चाहते थे, मां भारती के लाडले बनना चाहते थे, उनको परमिशन जिला प्रशासन की ओर से उनकी जो भर्तियां थी उनको परमिशन नहीं मिलती थी। साथियों, अगर बात की जाए आंकड़ों की तो सबसे पहले बात करते हैं एयरफोर्स की। airforce enrollment की अगर बात की जाए तो 30 मई 2021 को इनकी पीएसएल जारी होती है। एनरोलमेंट इनकी 10 जून 2021 को आनी थी, लेकिन डिले किया गया। रीजन था एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन, वो रीजन के चलते 10 जुलाई 2021 इनकी डेट होती है। इसके पश्चात निरंतर डेट टू डेट इनको मिलती जाती है। हर महीने इनको अवगत भी करवाया जाता है कि एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन है, उसके चलते हम अभी और डिले कर रहे हैं। उस टाइम ये रीजन नहीं बताया कैंडिडेट्स को कि कोरोना वजह है, उस टाइम केवल एक ही रीजन, एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन के चलते। यहां एक बात और सुनिएगा, जो 10 जुलाई 2021 इनको डेट दी जाती है, आज ये जिस कोरोना का कह रहे हैं कि उस टाइम कोरोना था इस वजह से इस भर्ती को पूरा नहीं कर पाए, इसी 10 जुलाई 2021 के ठीक दो दिन पश्चात 12 से 18 जुलाई 2021 को एयरफोर्स का एग्जाम कंडक्ट करवाया जाता है, जिसमें 6 लाख के करीब कैंडिडेट्स भाग लेते हैं। तब उस स्थिति में कोरोना नहीं था, उन पांच छह हजार कैंडिडेट्स की ज्वाइनिंग में कोरोना आ जाता है। यहां मैं आपको यह भी बताना चाहूंगा कि जो एग्जाम जुलाई 2021 में कंडक्ट करवाया जाता है, 14 जून 2022 तक, ठीक एक साल तक उसका रिजल्ट कोरोना के चलते जारी नहीं किया जाता है। जरा देखिए इस कोरोना के भयावह रूप को। अगर बात की जाए आर्मी एग्जाम को लेके, तो आर्मी एग्जाम की अगर बात की जाए तो आर्मी की जो रैली भर्तियां जो कंडक्ट होती है, तकरीबन ऑल ओवर इंडिया की अगर बात की जाए तो हर एक रैली भर्ती में पचास हजार के करीब कैंडिडेट्स भाग लेते हैं। हर दिन हर रैली के जो साइट्स होती है उसमें पांच हजार के करीब कैंडिडेट्स जुटते हैं रैली भर्ती में भाग लेने के लिए। इन पांच हजार कैंडिडेट्स को वहां कोरोना बीच में नहीं आता है।
और तो और मेडिकल प्रोसीजर्स भी हो जाती है। और दरअसल साथियों ऐसा ही होता होगा, क्योंकि मैंने जहां तक देखा है तो आर्मी एग्जाम के लिए जो आपको एडमिट कार्ड दिए जाते हैं वो एग्जाम से ठीक पाँच दस दिन पहले ही दिए जाते हैं। उस टाइम 1500 के करीब कैंडिडेट्स या 2000 कितने कैंडिडेट्स होते हैं उनको एडमिट कार्ड दे दिया जाता है। वहां कोरोना नहीं आता है एडमिट कार्ड देने समय, और ठीक तीन दिन पश्चात कोरोना की स्थितियां आ जाती है। ये वाकई में काफी अजीबोगरीब है और कहीं ना कहीं गले उतरने वाला रिप्लाई भी नहीं है। वो सभी साथी इस बात की, इस स्थिति को जानते हैं कि कितनी मेहनत से उन्होंने इस मुकाम को हासिल करने के लिए इनका कितना प्रयास था, और इस प्रयास के लिए ऐसा रिप्लाई आना, अब उनको उम्मीद है माननीय कोर्ट से कि उनके साथ इन सभी बातों के ऊपर एक न्याय संगत बात उनके सामने रखी जाएगी और उनके साथ न्याय भी होगा, ताकि भविष्य में आने वाले जो युवा है वो इस बात से हमेशा सहजता रखें कि उनके साथ कभी भी ऐसे मामलों में अन्याय नहीं होगा। ये सारी की सारी बातें अब माननीय कोर्ट के उस फैसले पे टिकी है। साथियों, ये विश्लेषण पूरी जानकारी के साथ मैंने आपको इसलिए साझा किया है ताकि आप अवगत रहें कि किस बात को लेकर किस तरीके का रिप्लाई किया जा रहा है। सीधा है कि जब आर्मी एग्जाम के सारी प्रोसीजर्स है उसमें कोरोना नहीं आता है, लेकिन एग्जाम के समय कोरोना आता है। एयरफोर्स का एग्जाम होता है उस टाइम कोरोना नहीं आता है, उसे ठीक दो दिन पहले जिनकी ज्वाइनिंग होनी थी वहां कोरोना आ जाता है। साथियों, आप अपनी क्या राय रखते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अपने मेजबान धनेश को दीजिए इजाजत। senabharti से जुड़ी हुई ताजा, सटीक व विश्लेषण भरी जानकारी के लिए आप हमारे AD Army Point परिवार के यूट्यूब व फेसबुक पेज से जुड़ना ना भूलें। मिलेंगे फिर ताजा अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, शुक्रिया।